Welcome to our channel GYAN LO। आज हम बात करेंगे conversion of metal oxide to metal, जिसमें हम extraction of metal करेंगे जो medium activity series में आती है। तो यहाँ पे देखिए जो मिडल एक्टिविटी सीरीज़ या medium activity series में आती है उनके हम बात कर रहे हैं। तो जो मिडल रिएक्टिविटी सीरीज़ या medium activity series में जो मेटल्स आते हैं वो कौन से होते हैं? वो होते हैं आयरन, जिंक, लेड, कॉपर। तो ये जो सारे मेटल होते हैं ये मॉडरेटली मॉडरेटली रिएक्टिव होते हैं। मॉडरेटली रिएक्टिव मतलब कि जो रिएक्ट करते भी हैं और नहीं भी, बीच के मेटल्स होते हैं। तो ये जो ज़्यादातर इनमें जो प्रेजेंट होती है, इनमें सल्फाइड्स और कार्बोनेट्स प्रेजेंट होते हैं। इनमें ज़्यादातर सल्फाइड्स होंगे और कार्बोनेट्स होंगे। तो इसमें ये जो प्रोसेस होता है, ये जो एक्सट्रैक्शन होती है, इसमें लास्ट टाइम हमने की थी कैल्सिनेशन और रोस्टिंग, और जिसको हम हीटिंग, वो हीटिंग प्रोसेस था एक, लेकिन इस प्रोसेस में हीटिंग काम नहीं आती है। इसको सिर्फ हीटिंग ही ज़रूरी नहीं है, इन मेटल ऑक्साइड्स को रिड्यूस करने के लिए हमें फ्री मेटल्स केमिकल रीजेंट यानी एजेंट्स की ज़रूरत होती है। और वो केमिकल एजेंट्स कौन से होते हैं? कार्बन, एल्यूमिनियम, सोडियम, कैल्शियम। ये कौन से होते हैं? ये होते हैं हमारे केमिकल एजेंट्स। ये जो केमिकल एजेंट्स होते हैं, इन एजेंट का यूज़ किया जाता है मॉडरेट रिएक्टिव मेटल्स में से, उनके ऑक्साइड्स में से मेटल को निकालने के लिए। तो सबसे पहले हम रिडक्शन करेंगे। सबसे पहले जो हमारा है वो हम करेंगे रिडक्शन विद कार्बन, यानी कि कार्बन का यूज़ करके किस तरह से हम रिडक्शन कर सकते हैं, क्योंकि ये केमिकल रीजेंट है, ठीक है, या फिर केमिकल एजेंट है, ये भी बोल सकते हैं। तो कार्बन का यूज़ कर कर हम मेटल के ऑक्साइड्स में से मेटल को निकाल सकते हैं, जैसे कि जिंक ऑक्साइड। जिंक ऑक्साइड जो कि सॉलिड फॉर्म में होता है, जो कि मिडल एक्टिविटी सीरीज़ में आता है। इसको हम पहले केमिकल एजेंट यानी कार्बन जो सॉलिड फॉर्म में होता है इसका यूज़ किया जाता है जिंक मेटल को क्रिएट करने के लिए, और इसे हीट किया जाता है। जब इसे हीट करते हैं तब कार्बन के साथ तब जिंक सेपरेट होता है और कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि ऑक्सीजन के साथ मिल जाती है, जिंक ऑक्साइड के ऑक्साइड्स के साथ मिल जाती है और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्रोड्यूस करती है।
ऐसे ही अगर फेरिक ऑक्साइड की बात करें, F E two O three ferric oxide जो कि सॉलिड फॉर्म में होता है, ये भी तीन कार्बन जो सॉलिड फॉर्म के कार्बन्स होते हैं उनके साथ रिएक्ट करता है और इसमें से आयरन एफ ई सेपरेट हो जाता है। इसको भी हीट किया जाता है और सॉलिड फॉर्म में आयरन सेपरेट हो जाता है और three C O two carbon monoxide gas separate हो जाती है। और देखिए अब ये F E two O three है, सेम यही चीज़ F E two O three ferric oxide, अगर ये रिएक्ट करता है थ्री सी ओ कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, तब भी यहाँ से हम टू एफ ई को सेपरेट कर सकते हैं। लेकिन इसको सेपरेट करने के बाद अब कार्बन मोनोऑक्साइड गैस की जगह कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है। थर्ड लेड ऑक्साइड की बात करें, P B O lead oxide solid form में ये भी अगेन कार्बन के साथ रिएक्ट करते हैं और लेड सेपरेट हो जाता है और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस सेपरेट होती है। अब ये जो का, कार्बन का यूज़ किया जाता है, जो कोक है इसमें, जो कोक है वो बहुत कॉमनली यूज़ किया जाता है रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। क्योंकि कोक क्यों यूज़ करते हैं? कोक इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ये चीप होता है। ठीक है, क्या क्या है? चीप है, ये सस्ता होता है, इस वजह से ज़्यादातर इसका यूज़ किया जाता है। जो कॉपर, आयरन, टिन, इन सब के ऑक्साइड में से इनको निकालने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। अब यहाँ जो कॉक है मोर रिएक्टिव एलिमेंट्स के लिए यूज़ नहीं किया जाता, मोर रिएक्टिव एलिमेंट्स के लिए यूज़ नहीं किया, जैसे कि sodium, potassium, calcium, magnesium, aluminium, manganese, इन सब के लिए यूज़ नहीं किया जाता। और एक और डिसएडवांटेज होती है, कार्बन को हम as a reducing agent use करते हैं। इसकी एक और डिसएडवांटेज होती है कि जो कार्बन की इम्प्योरिटीज़ हैं ना वो मेटल में रह जाती हैं, तो मेटल में कभी-कभी कार्बन की इम्प्योरिटीज़ रह जाती हैं, तो ये इसकी दूसरी डिसएडवांटेज है। तो ये हमारा फर्स्ट है, हमने क्या कार्बन के साथ रिडक्शन की, ठीक है। अब हम करते हैं रिडक्शन विद कार्बन मोनोक्साइड। जो सेकंड है वो कौन सा है, हम देखते हैं सेकंड। अभी हमने कार्बन के साथ की थी, अब हम करेंगे रिडक्शन विद कार्बन मोनोक्साइड। अब इसके साथ कैसे रिडक्शन होगी, देखिए ये जो हमने इसमें जो कार्बन के साथ रिडक्शन की थी इसमें एक, एक ये वाली, ये वाला पॉइंट किया था F E two O three का। ये क्या है, हमारे पास फेरिक ऑक्साइड है। जब हमारे पास फेरिक ऑक्साइड सेम यही है, थ्री कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट करते हैं और इन्हें हीट करते हैं, तब हमारे पास आयरन सेपरेट हो जाता है और थ्री सी ओ टू सेपरेट हो जाते हैं। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का भी हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। और थर्ड जो है हमारा, अब हम करेंगे रिडक्शन with aluminium. Aluminium aluminium के साथ भी हम रिडक्शन कर सकते हैं। एल्यूमिनियम के साथ कैसे रिडक्शन कर सकते हैं? देखिए कुछ मेटल ऑक्साइड ऐसे होते हैं जो एल्यूमिनियम मेटल के साथ, एल्यूमिनियम के साथ ईजिली रिड्यूस हो जाते हैं। और जब हम एल्यूमिनियम का यूज़ करते हैं रिडक्शन करने के लिए, इसे एल्यूमिनो, एल्यूमिनोथर्मी बोला जाता है या फिर थर्माइट प्रोसेस बोला जाता है। क्या बोला जाता है जब एल्यूमिनियम का यूज़ करते हैं? एल्यूमिनोथर्मी। और दूसरा नाम क्या है इसे? थर्माइट प्रोसेस। दो नाम होते हैं इसमें। और इसमें chromium, magnesium, titanium, vanadium metals obtain किए जाते हैं एल्यूमिनियम पाउडर का यूज़ करके। ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं इसकी रिएक्शंस एल्यूमिनियम को लेके। अब देखिए कि जैसे हमारे पास मैंगनीज़ डाइऑक्साइड है, three M N O two manganese dioxide, जब ये एल्यूमिनियम के साथ फोर ए एल के साथ रिएक्ट करेगा, इसको हम हीट करते हैं तो three M N manganese separate हो जाते हैं और two A L two O three separate हो जाते हैं। ऐसे ही क्रोमियम ऑक्साइड की बात करें, C R two O three, ये भी again two A L aluminium के साथ इसको हीट करते हैं तो क्रोमियम सेपरेट हो जाता है और A L two O three separate हो जाता है। तो ये जो है, ये जो medium रिएक्टिविटी सीरीज़ होती हैं उनकी रिएक्शंस होती है कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड और एल्यूमिनियम के साथ जो कि हमने की। तो थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए। और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.